महाराष्ट्र में कई नेताओं के जेल जाने के बाद अब भ्रष्टाचार की सुई uddhav thackeray के बेटे Aditya Thackeray की तरफ मुड़ चुकी है। bjp नेता की तरफ से Aditya Thackeray पर गंभीर आरोप लगाते हुए 1000 करोड़ रुपए के घोटाला होने का दावा किया गया है। bjp नेता kirit somaiya ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि Aditya Thackeray और congress के असलम शेखर 1000 करोड़ रुपए के स्टूडियो घोटाले में शामिल थे। सोमैया ने कहा कि दोनों कथित तौर पर mumbai के उत्तरी मलाड उपनगर के मध्य मार्वे इलाके में तटीय विनिमय क्षेत्र यानी कि कोस्टल रेगुलेशन जोन का उल्लंघन करके एक फिल्म स्टूडियो के निर्माण से जुड़े थे। पूर्व लोकसभा सांसद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि फरवरी 2021 में महाराष्ट्र पर्यावरण मंत्रालय द्वारा कोस्टल रेगुलेशन जोन में एक फिल्म के सेट के लिए अनुमति दी गई थी, जिसका नेतृत्व उस समय कोई और नहीं Aditya Thackeray कर रहे थे। हालांकि कमर्शियल फैसिलिटी के साथ एक सीमेंट कंक्रीट स्ट्रक्चर सामने आया है। सोमैया ने आरोप लगाया कि जुलाई 2021 में स्ट्रक्चर को ध्वस्त करने के आदेश के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं की गई और नागरिक निकाय यानी कि सिविक बॉडी ने अक्टूबर 2022 तक स्टूडियो का विस्तार किया। स्टूडियो और कमर्शियल फैसिलिटी 1000 करोड़ रुपए का घोटाला है। तो अब जो घोटाले की सुई है वो Aditya Thackeray की तरफ मुड़ती हुई दिखाई दे रही है। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि अब तक kirit somaiya की तरफ से जितने भी घोटालों के खुलासे किए गए हैं, उन घोटालों में संलिप्त लोग उन्हें आखिरकार जेल जाना ही पड़ा है। तो अब ये सवाल उठ रहा है कि क्या Aditya Thackeray भी अब बहुत जल्द सलाखों के पीछे जाने वाले हैं, क्योंकि जो 1000 करोड़ रुपए का जो आरोप लगा इतने बड़े घोटाले का kirit somaiya की तरफ से, उसके लेकर भी अब जांच के आदेश दिए जा सकते हैं। बहरहाल अब जो Aditya Thackeray पर 1000 करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप लग रहे हैं, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं।